चलिए हम बनाते हैं आज कटहल के कोफ्ते, वो भी बहुत ही आसान तरीक़ों से। क्या आपको भी कटहल के कोफ्ते बनाने में दिक्कत आती है? तो आइए इस वीडियो को देखते हैं और बताते हैं कि बहुत ही आसान तरीक़ों से कैसे इसको हम बनाएंगे। तो ये बहुत ही लाजवाब होता है। इस समय कटहल बहुत ही बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। तो ये मेरा मीडियम साइज़ का कटहल है। तो यहाँ पर हम कटहल को काट लिए हैं और अगर कटहल को काटना देखना है तो मेरे अगले वीडियो में देख सकते हैं।
यहाँ पर हम काट कर दिखाए हैं।
तो यहाँ पर हम नमक डाल लिए हैं और नमक के साथ साथ हल्दी डाल ली है और इसमें एक डेढ़ गिलास पानी हम डाल लेंगे और कुकर में दो सीटी हम लगा लेंगे जिससे कि ये उबल सके। तो कटहल को हम काट कर अच्छी तरह से धो लिए थे और यहाँ पर देखिए कटहल मेरा उबल चुका है, यहाँ दो सीटी लग चुका है। और देखिए यहाँ पर कटहल का कितना अच्छा कलर आया है। तो कटहल के हम पीस को निकाल लेंगे और निकाल कर थोड़ा ठंडा करने के बाद इसको हम मैश करेंगे। तो यहाँ पर हम सारे कटहल को निकाल लिए हैं और कटहल मेरा थोड़ा ठंडा हो चुका है। उसमें डालने के लिए हम दो टमाटर और दो प्याज को ले लिए हैं और प्याज को हम रफली ऐसे ही चॉप कर लेंगे क्योंकि इसको हम ग्रेवी तैयार करेंगे।
यहाँ पर हम दो टमाटर ले लिए हैं, उसको भी हम काट कर मिक्सी के जार में पीस लेंगे।
तो यहाँ पर दो टमाटर कटा है और आधा हम प्याज को रख लिए हैं क्योंकि जब हम ग्रेवी बनाएंगे उसमें तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पर हम इसको इसी तरह रफली चॉप कर लेंगे क्योंकि इसको हमको पीस कर ग्रेवी बनाना है। और यहाँ पर हम जीरा और मिर्च और लहसुन और मिर्चाई खड़ा हम ले लिए हैं। आपके पास अगर पाउडर मसाला हो तो आप पाउडर मसाला ले सकते हैं, क्योंकि जब हम टमाटर और प्याज को पीसेंगे ही तो उसमें ये भी हम पीस लेंगे। और ऊपर से हम डालेंगे हल्दी पाउडर और थोड़ा सा धनिया। तो यहाँ पर हम पानी डाल लिए हैं और पानी डालकर हम इसको फाइन पीस लेंगे। यहाँ पर देखिए कटहल में हम दो हरा मिर्च को काट रहे हैं और उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक थोड़ा कम ही डालिएगा क्योंकि बाद में ग्रेवी में भी नमक पड़ेगा।
यहाँ पर हम आधा केजी कटहल लिए हैं और उसमें हम चार पाँच चम्मच बेसन डालकर उसको हम मैश करेंगे।
बेसन के बाद हम इसमें डालेंगे मसाला, जो हम मसाला पीसकर तैयार किए थे।
बेसन और मसाला डालने के बाद हम इस कटहल को अच्छी तरह से मैश करेंगे। इतना मैश करना है कि ये बिल्कुल नरम और मुलायम बन जाए। अगर आपको बेसन की थोड़ी सी कमी लग रही है तो आप इसमें बेसन और भी मिला सकते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा कम दिखाई दे रहा है तो थोड़ा सा और इसमें हम बेसन डालेंगे और बेसन डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मैश करेंगे, जिससे कि मेरा जो पकौड़ा बनाएंगे उसका बॉल चिकना चिकना बनकर तैयार हो। तो दोस्तों, अगर थोड़ा सा भी वीडियो आपको मेरा पसंद आए तो इसे लाइक कमेंट ज़रूर करें और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो देखिए, हम इसको अच्छी तरह से मैश कर लिए हैं और यहाँ पर हम गोल गोल इसका बॉल तैयार करके तेल में डाल रहे हैं। यहाँ पर हम सरसों तेल का इस्तेमाल किए हैं। आप जो तेल खाते हैं उस तेल में आप बना सकते हैं। तो आप अपने मनपसंद से छोटा या बड़ा बॉल तैयार करिएगा। तो यहाँ पर हम ना छोटा तैयार किए हैं ना बड़ा तैयार किए हैं, ये मेरा मीडियम साइज़ का बॉल बनकर तैयार हुआ है। और इसको हम अच्छी तरह से मीडियम आंच पर इसको तलेंगे, जिससे कि मेरा पकौड़ा जो है अच्छी तरह से बनकर तैयार हो। तो यहाँ पर हमको गोल्डन ब्राउन चाहिए। तो इसको उलटते पलटते हुए चलाइएगा, क्योंकि अंदर तक अच्छे तरह से सिक सके। तो इसको हम धीरे धीरे उलटते पलटते हुए यहाँ पर हम लाल कर लिए हैं और इसको हम अच्छी तरह से चलाएंगे, क्योंकि जो इधर उधर थोड़ा सा कमी रह गई है वो भी पूरा हो सके। तो यहाँ पर देखिए सारा बॉल मेरा अच्छी तरह से सिक चुका है, इसको हम निकाल लेंगे और जितना जो बचा है मेरा बेसन उसको भी हम कर कर के निकाल लेंगे। तो इस तरह से देखिए कितना अच्छा बॉल बनकर मेरा तैयार हुआ है। तो इस तरह से आप भी बनाइए दोस्तों, बहुत ही कम समय में और कम सामानों में बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर दूसरा बार भी जो पकौड़ा डाले थे उसको भी हम निकाल लिए हैं और जो तेल बचा था उसमें हम डालेंगे जीरा और तेजपत्ता। और डालने के बाद हम जो आधा प्याज को रखे थे वो प्याज को हम इस तेल में डालकर भूनेंगे, क्योंकि जो प्याज हम डालेंगे उसका जो स्वाद होगा वो ग्रेवी में अच्छा फ्लेवर लाएगा। अगर आपको हींग पसंद है तो तेल में ही थोड़ा सा हींग डाल दीजिएगा, क्योंकि कटहल थोड़ा गरिष्ठ होता है, इसलिए पचने में आसानी होती है हींग से। अगर नहीं पसंद हो तो नहीं डालिएगा। तो यहाँ पर मेरा प्याज लाल हो चुका है और जो हम इसका मसाला तैयार किए हैं उसको हम डालकर थोड़ा सा ढक लेंगे, क्योंकि जो तेल का छींटा है ना, पूरा किचन एकदम तेल तेल कर देता है। यहाँ पर डालकर थोड़ा सा ढक लिए थे और इसको बाद हम इसको हटाकर चलाएंगे। अब इसको अच्छी तरह से हमको भूनना है, जिससे कि मसाला अच्छी तरह से भुना जाए। और अच्छी तरह से भूनने के बाद इसका अच्छा एक फ्लेवर है। तो इसमें भूनने के बाद हमको गरम मसाला भी डालना है। तो अभी नहीं गरम मसाला जाएगा, तो यहाँ पर हम अभी नमक डाल लिए हैं। ध्यान रखिएगा, नमक पकौड़ा में भी है और इसमें भी है नमक। तो इतना डालिएगा कि जिससे कि अच्छा स्वाद है, कड़वा ना हो। तो यहाँ पर देखिए मसाला मेरा ऑलरेडी भुंजा चुका है और हम इसमें अब डालेंगे पानी। तो पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा, क्योंकि जो भी पकौड़ा हम कटहल का बनाए हैं जो इसमें जाएगा तो पकौड़ा थोड़ा पानी को ऑब्जर्व करता है। तो यहाँ पर हमको रोटी में खाना है, इसलिए हम इतना ही पानी डाले हैं। और ये थोड़ा सा गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं गरम मसाला। और ये मेरा ग्रेवी गर्म हो चुका है और इसमें हम डालेंगे पकौड़ा जो हम बनाकर तैयार किए हैं। देखिए कितना अच्छा से इसका कलर आया है। अब इसमें हम डाल देंगे और डालने के बाद हम इसको ढककर दो मिनट पकाएंगे। दो मिनट पकाने के बाद हम इसको फिर से इसको ढक्कन हटाकर देखेंगे कि कितना मेरा ग्रेवी रखना है या कितना नहीं। तो यहाँ पर इतना ही मेरे को ग्रेवी रखना है, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और भी सोख लेता है। यहाँ पर मेरा कटहल का कोफ्ता तैयार हो चुका है। तो आइए हम इसको दिखाते हैं। तो थोड़ा सा दो मिनट के बाद हम इसको हटाकर देख रहे हैं। देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है और कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। इसको खाइएगा तो नॉनवेज भी खाना भूल जाइएगा, इतना इसमें टेस्ट होता है। तो यहाँ पर हम इसको सर्व करके दिखा रहे हैं। दोस्तों, कटहल का भी सब्ज़ी अच्छा लगता है और कटहल का कोफ्ता भी अच्छा लगता है। और अगर आपको कटहल का सब्ज़ी देखना है तो मेरे चैनल पर ऑलरेडी पड़ा हुआ है, जाकर देख लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए कितना अच्छा सब्ज़ी बनकर तैयार हुआ है। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।